नमस्ते है जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक Pitra Paksh काल चल रहा है और ये वो समय काल है जहां आप अपने पितरों को संतुष्ट करते हैं। अगर आपकी लाइफ में अननेसेसरी डिलेज हैं, कुछ देर हो रहा है बेवजह, रिश्तों को लेके देर हो रहा है, पैसों को लेके, फाइनेंस को लेके देर हो रहा है, कोई काम लगना है लेकिन लग नहीं रहा है, कई समय से डिले पड़ा हुआ है, सेहत में कोई खास प्रॉब्लम नहीं है फिर भी एक बीमारों जैसी ज़िंदगी चल रही है, तो समझ जाना पितृदोष है। दोस्तों, एक बहुत गहरी बात समझ जाइए कि आप ही अपने पितृ हैं। जन्म जन्मांतर में आप ही जन्मे, फिर आप ही अपने घर में, अपने ही परिवार में, अपने ही एंसेस्टर में फिर से जन्मे। बहुत सारी गलतियां आपने अपने पीछे की, अपने आत्मा के प्रति ही बहुत सारी गलतियां की हैं, तो उसकी वजह से पितृदोष होते हैं। कार्मिक बंधन कुछ इतना जटिल प्रक्रिया है कि हमारे एंसेस्टर्स और हमारे आसपास के लोग ही बार-बार हमारे आसपास जन्म रहे हैं और हम उनके आसपास ही जन्म रहे हैं। मतलब देखा जाए तो कुछ 15, 20, 25 रिश्ते हैं, 15, 20, 25 ऐसे लोग हैं जिनको आप ज़िंदगी भर में सबसे ज़्यादा देखें। थोड़ा और क्लोज करता हूँ कि आप एक आम इंसान पूरी ज़िंदगी में अधिक से अधिक, अधिक से अधिक 2000 लोगों से मिलता है, जिनमें अधिक से अधिक वो 200 लोगों को याद रख पाता है और अधिक से अधिक अपने जीवन का जो मैक्सिमम टाइम है वो 20 लोगों के साथ बिताता है। और थोड़ा करीब आ जाइए, आखिर में 20 से भी एक जीरो निकाल लीजिए, आखिरी में ना 2 ही लोग होते हैं आप, समझ पाए, आप और आपके जीवन साथी। तो ये कुछ कॉम्बिनेशन है, इसको अगर आप थोड़ा सा समझेंगे तो समझ में आ जाएगा आपको कि पितृदोष ज़्यादातर हमारे एंसेस्टर या हमारे ही आत्माओं के बीच में होता है, हमारे ही जन्मों के बीच में होता है। तो हमें अपनी आत्मा को भी निवारण करना है, अपनी आत्मा को भी संतुष्ट करना है। क्या करना है हम सबको पता है। Pitra Paksh में हिंदू धर्म में अच्छे से समझाया गया है। राइस बॉल बनाते हैं हम, चावल का प्यारा सा लड्डू बनाते हैं तिल और घी के साथ, उबले हुए चावल, तिल और घी के साथ हम लड्डू बनाते हैं और 3 या 4 लड्डू कौवे को परोस देते हैं, बाहर रख देते हैं, कौवा आके उसको खाता है। और कौवा जब आके उसको खाता है तो हम ये तृप्त होते हैं, हम इस, इस बात को लेकर तृप्त होते हैं कि हमारे एंसेस्टर्स, हमारे पितृ तृप्त हो गए। मतलब उस कौवे ने उस ऑफरिंग को स्वीकार किया, उस, उसे ग्रहण करके हमारे पितरों को संतुष्ट किया। एक बहुत गहरी बात और आप जान लीजिए कि Pitra Paksh के समय में कभी भी कोई नई चीज़ नहीं खरीदेंगे।
बहुत ज़ोर से दोष पड़ता है, वो हमेशा प्रॉब्लमेटिक रहेगा, उसकी वजह से प्रॉब्लम रहेगा। आवश्यकता की चीज़ खरीद सकते हैं, खाना पीना, राशन, थोड़ा बहुत सब्जी, फल, ये कोई दिक्कत नहीं। लेकिन घर में जो कोई बड़ी चीज़ जैसे खरीदना है, गाड़ी खरीदना है, मोबाइल खरीदना है, कूलर, घर की सोफ़ा, बेड, ऐसा कुछ भी खरीदना है, मत खरीदो। दो अक्टूबर की बात है, उसके बाद नवरात्रि शुरू होने वाला, नवरात्रि में तो भर के खरीदो। बजट नहीं है तो भी बजट बना के खरीदो, थोड़ा बहुत लोन लेके भी खरीद लो। अगर दो महीने बाद का प्लान है तो नवरात्रि में खरीद लो। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो कर्म बंधन है पूरा का पूरा ये Pitra Paksh है ना, तो इसमें बहुत ध्यान रखना होता है। दूसरा, Pitra Paksh के समय कोशिश करें कि सुबह जल्दी उठ करके आ, अपने पितरों से प्रार्थना करें, अपने एंसेस्टर्स को सूर्य की तरफ दिशा में देख करके प्रार्थना करें। जल चढ़ाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। इस अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा पुण्य कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा पुण्य कीजिए, जैसे कुत्तों को खाना खिलाना, गरीबों में दान करना, भंडारा करा देना, या जहाँ भंडारा होता है वहाँ कोई डोनेट कर देना। तो ये जो भी आप पुण्य इकट्ठा करेंगे ना, वो आपके पितरों को समर्पित हो जाएगा। और जैसा कि मैंने समझाया कि आपके एंसेस्टर्स ज़्यादातर आप खुद ही हैं, आप ही का ही जन्म लिए हैं, तो आपको खुद का ही निवारण करना होता है। जब आप खुद का निवारण करते हैं, जीवन अचानक से चमत्कारिक रूप से बदलना शुरू हो जाता है। दोस्तों, Pitra Paksh बहुत ऐसा काल है जहां आप अपने फालतू के डेट्स को क्लियर करते हैं, कार्मिक डेट्स को क्लियर करते हैं। कार्मिक डेट्स क्लियर होते ही हेल्थ, वेल्थ, फाइनेंस, रिलेशनशिप सब अच्छा हो जाता है, ठीक है। और नवरात्रि आने वाला है, फिर दिवाली आने वाला है, जिसमें आप में से ज़्यादातर लोग इस साल फिर से Lakshmi potli को अपने जीवन में लाना चाहते हैं। जिन लोगों ने पिछले साल Lakshmi potli लिया था, जिनको बहुत Lakshmi potli से लाभ हुआ है, हज़ारों के तादाद में मेरे पास मैसेजेस आए हैं, बहुत आप लोगों ने आभार व्यक्त किया है। तो इस साल भी Lakshmi potli तैयार है। तैयार है मतलब ऐसा नहीं कि मैंने बनाया है तो यही लो, नहीं, इसको कैसे बनाते हैं उसकी विधि के लिए भी पूरा वीडियो बना हुआ है। आप इस वीडियो के बाद या इस वीडियो से जस्ट पहले उस वीडियो को देख लेंगे, ठीक है। लिंक में इसका Description में इसका लिंक दे दिया गया है, कैसे बनाते हैं, कैसे प्रार्थना करते हैं, कैसे हील करते हैं, सारे घटकों के नाम एकदम क्लियर अच्छे से मैंने समझाया। आप अपने घर में खुद बना सकते हैं, अपने अपने लोगों के लिए बना सकते हैं, अपने आसपास के लोगों के लिए बना सकते हैं, क्योंकि भाई दिवाली का एक ऐसा मौका है। हालांकि दिवाली के बाद भी इसको अपने बर्थडे के समय, ऐसे कई समय काल होते हैं जिसमें हम रख सकते हैं, लेकिन दिवाली का समय सबसे अच्छा लगता है। तो जिन्हें भी Lakshmi potli, क्योंकि पुरानी Lakshmi potli को तो आपको विसर्जित करना होगा, नई Lakshmi potli को फिर से अपने जीवन में एक साल के लिए लेके आना होगा, तो उसके लिए अभी से तैयारी कर लीजिए। अपना डेट ऑफ बर्थ या जिसके लिए भी आप लेना चाहते हैं उनका डेट ऑफ बर्थ, नाम वगैरह भेज करके अपने हीलर से ये Lakshmi potli लें, या अगर हमसे लेना चाहते हैं तो बता दें, क्योंकि ग्यारह दिन का समय लगता है उसको मंत्र जाप और हीलिंग देने से के लिए, है ना जी। तो Pitra Paksh का आपको ये पूरी बात समझ में आ गई है और कल से ही लग जाइए। हम्म, Pitra Paksh चल रहा है। नमस्ते जी।